हेलो गाइज, आज का डिज़ाइन बनाने के लिए पहले हम फैब्रिक को लेंगे जिस पर भी आपको डिज़ाइन बनाना है और इसकी चौड़ाई मैंने 18 इंच रखी है। हम ट्राउज़र का डिज़ाइन बनाएंगे। Fabric Patti को मैंने पहले से ही बनाकर रखा था जिसका हम डिज़ाइन बनाने वाले हैं। एक इंच का फैब्रिक लिया था हमने और इस तरह से फैब्रिक को फोल्ड किया था और दोनों तरफ सिलाई लगाई थी। Fabric Patti की लंबाई मैंने चार इंच रखी है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम बाद में कट कर लेंगे। फैब्रिक की चौड़ाई के अकॉर्डिंग हम एक पेपर लेंगे। पेपर की चौड़ाई हमने Fabric Patti के अकॉर्डिंग ही रखी है। पेपर के सेंटर में इस तरह से सिलाई लगाएंगे और Fabric Patti को अटैच करेंगे। दूसरी Fabric Patti को भी ऐसे ही अटैच कर लेना है और दोनों के बीच हम एक सेंटीमीटर का गैप रखेंगे। इसके बाद हम डेढ़ इंच पर इस तरह से मार्क करेंगे और यहाँ पर फिर से हम डेढ़ इंच का गैप रखते हुए Fabric Patti को अटैच करेंगे और एक सेंटीमीटर के गैप से दूसरी Fabric Patti भी इसी तरह से लगाएंगे और स्टेप बाय स्टेप हम इस प्रोसेस को दोहराते जाएंगे और पूरा डिज़ाइन बना लेंगे। तो गाइज I think आपको हमारी यह वीडियो काफ़ी पसंद आएगी, तो बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखें। इसके साइड में भी हम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे और Fabric Patti को अच्छे से अटैच कर लेंगे। गाइज इस तरह का डिज़ाइन आप बहुत ही इजीली बना सकती हैं। यह बिल्कुल नया डिज़ाइन है जो आपके ट्राउज़र या स्लीव के साथ एक यूनिक ही लुक देगा। तो क्यों ना आप भी अपने ट्राउज़र, स्लीव या दामन के साथ इसे अटैच करें। अब हम इस डिज़ाइन को अपने फैब्रिक के साथ अटैच कर लेंगे। अगर आप trouser design, sleeve design के यूनिक एंड नए डिज़ाइन देखना पसंद करती हैं तो गाइस चैनल पर विजिट करें। चैनल पर आपको काफ़ी यूनिक डिज़ाइन देखने को मिलेंगे। डिज़ाइन हमारा इस तरह से कंप्लीट हो गया है। नीचे की साइड से एक्स्ट्रा पट्टी को हमने कट किया है। ढाई इंच मैंने इसकी लंबाई रखी है। अब हम एक और नीचे की साइड फैब्रिक को अटैच करेंगे जिसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है और इस पर पेस्टिक भी ऑलरेडी लगा लिया है। सबसे पहले हम बैक साइड से इसे इस तरह से अटैच करेंगे इसके साथ। गाइज I think आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें एंड फैमिली रिलेटिव्स के साथ शेयर करना तो ना भूलें। अब फैब्रिक को हम ऊपर की तरफ भी फोल्ड करेंगे और इस तरह से फोल्ड करने के बाद किनारी पर सिलाई लगाएंगे। इस पेपर को हम यहाँ से हटा लेंगे। अब हम एक और Fabric Patti लेंगे जिसकी चौड़ाई मैंने पौने दो इंच रखी है और इस तरह से वन फोल्ड करते हुए साइड में हम एक पैर की सिलाई लगाएंगे और इसकी लंबाई कम से कम हम थर्टी सिक्स या फोर्टी इंच रखेंगे।
सिलाई लगाने के बाद इसे हम बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे और प्रेस कर लेंगे। ठीक एक ही तरह की हमने दो पट्टी बनाई है। इन दोनों पट्टी से हम इस फैब्रिक पर डिज़ाइन बनाएंगे, लेकिन डिज़ाइन बनाने से पहले हम इसे थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाएंगे लेस के साथ। फ्रंट साइड में हम इस तरह से यह जिगजैग वाली लेस लगाएंगे और नीचे की तरफ मैंने लेस में से ही यह फ्लावर कट किए हैं। तो एक से डेढ़ इंच का गैप रखते हुए हम इन फ्लावर को अटैच कर लेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह से कंप्लीट हो गया है। अब चलिए हम इसमें Fabric Patti का डिज़ाइन बनाएंगे। हम पहले एक Fabric Patti से डिज़ाइन बनाएंगे, इससे आपको दूसरा डिज़ाइन बनाने में काफ़ी आसानी होगी। तो पट्टियों के बीच से हम इस Fabric Patti को इस तरह से निकालेंगे और यहाँ पर एक आलपिन लगाकर इसे सेट कर लेंगे। आप चाहें तो डायरेक्टली आप इसमें सिलाई लगा सकती हैं या बाद में भी। फिर से हम इसी प्रोसेस को दोहराएंगे और इस तरह से इस पट्टी को इन दोनों Fabric Patti के बीच से निकाल लेंगे। Fabric Patti को हमें बिल्कुल सीधा रखना है और फिर से हम नीचे की साइड वाली पट्टियों में भी इसी प्रोसेस को दोहराएंगे। डिज़ाइन आप बहुत ही इजीली बना सकती हैं। Fabric Patti का डिज़ाइन बनाते हुए हम Fabric Patti को लूज़ रखेंगे, ज़्यादा खींचेंगे नहीं, इससे हमारे डिज़ाइन में झोल आ जाएगा। डिज़ाइन अगर आपको समझ ना आया हो तो गाइस फिर से आप स्किप कर कर देख सकती हैं। और सारी Fabric Patti के बीच से हम इस डिज़ाइन को बनाएंगे, स्टेप बाय स्टेप पूरा डिज़ाइन बना लेंगे। गाइज अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो और आप इसी टाइप की और वीडियोस देखना चाहते हैं या फिर कुछ और, तो गाइज हमें कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर भेजें ताकि हम आपकी थिंकिंग के अकॉर्डिंग वीडियो बनाएं और आपको उससे हेल्प हो। इसी तरह की अगर आप वो वीडियोस देखना पसंद करती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलें। अब इस डिज़ाइन को हम अच्छे से फिनिशिंग देंगे। एक साइड वाले डिज़ाइन को दूसरी साइड वाले Fabric Patti से भी हम डिज़ाइन को बना लेंगे। ठीक इसी प्रोसेस को दोहराते हुए हम इस डिज़ाइन को बनाएंगे। इस तरह से हमें यह डिज़ाइन कंप्लीट कर लेना है। डिज़ाइन हमने इस तरह से Fabric Patti के साथ अटैच किया है। अब मेरे पास यह है फ्लावर वाली लेस थी जिसमें से मैंने फ्लावर कट कर कर यहाँ पर अटैच करने हैं। इससे हमारा डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल बनेगा। इसे आप ग्लू की हेल्प से भी चिपका सकती हैं। और गाइज आप देख सकती हैं कि बहुत ही इजी वे में हमारा यह डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। इस तरह का डिज़ाइन आप स्लीव के साथ, ट्राउज़र के साथ या फिर दामन के साथ भी इजीली बना सकती हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताएं कि आपको हमारा यह डिज़ाइन कैसा लगा।